असलाम अलेकों इस्ट्रेंट्स वेलकम टो एटलर अकेडमी पुशाम दीद कहता हूं आप सब लोगों को अपनी इस वीडियो में तो इस्ट्रेंट्स आज का जो टॉपिक हमने सिलेक्ट किया है वो है पोईट्री और वो क्लास फस्टी एड इंग्लिश की बुक से लिए क्य नहीं फैन तो हम फिर उसके आगे अनॉनिमस लिख देते हैं इंग्लिश में तो इस्ट्रेंट्स एबट ऑफ केंटेबरी की स्टोरी सुनते हैं बहुत जबर्दस स्टोरी है इंशाल्ला आपको मज़ा आएगा सुनने में और मुझे बताने में भी आपको बहुत मज़ा आ स Capit लेता रहता है इसी तरह ही उसका वजीर एक दिन उसे बताता है कि सर एक बंदा है एबट जो के बहुत अमीर है और वो इतना अमीर है कि उसके मुलाजम या उसके नौकर जो हैं वो पचास हैं और हर मुलाजम के गले में एक सोने की मोटी चेन है जो वो हर वक पहनता है और एबट को मेरे सामने पेश किया जाए कि एबट कौन है ऐसा इंसान जो मुझसे जादा अमीर है और उसके पचास नौकर है और इतने सब जाइदात का मालिक है तो वह ऐसा क्यूं है तो एबट अफ केंडिमरी को इतला दी गई कि आपको बादशाह ने तल्ब किया है तो बाद की जाएदाद थी और में इसमें अकहला वारिस हूँ हूँ मेरे पास अगर पैसा है allora मैं आपने पैसे खर्च करना हूँ तो इसमें कोई खलिषा तो अलिषार की आली शान की आवुस्ताखी तो नहीं तो उसे का कै जी हاں यह बिलकुल गुस्ताखी है और बादशाह ने का बहुत बड़ा गुना था क्योंकि वह एक जालिम शक्स था तो उसने पहला सवाल किया कि आप मुझे बताएं कि मैं जब अपने ताज के साथ अपने तक्त पर बैठता हूं जब के मैं पादशा की नसल में से हूं तो जब मैं एक आला नसल में से हूं और उसके बाद मेरी कीमत बताओ कि मेरी कीमत क्या होगी दूसरा सवाल आप ये बताओ कि मैं पूरी दुनिया का चक्कर लगाओं तो उसमें कितना वक्त लगेगा तीसरा सवाल जो उसने पूछा वो ये पूछा कि बिना हिचकेचाई ये बताना है आपको कि मैं इस वक्त क्या सोच रहा हूँ अब एबर बहुत परिशान हुआ सोच में पढ़ गया उसने का कि वही आप तो भज गया मैं अब क्या करूँ तो जनाब उसने ये किया कि उसने कहा कि जनाब मुझे तीन हफ़ते का टाइम दे दे मैं तीन हफ़ते के टाइम में इन सवालों का जवाब ढूंड कर लाँगा बादशाने का ठीक है आप तीन हफ़ते का टाइम ले लो लगए नेक शर्त है अगर आप इन सवालों के जवाब नहीं ढूँन पाए तो आपकी सारी जायदा, जो है, जमीन जो है वो मेरी हो जाएगी तो एबट बड़ा परेशान हुआ, मरता क्या ना करता, उसने कहा कि ठीक है जनाब, अगर मैं सवालों के जवाब नहीं लापाया तो मेरी जमीन जायदात सब आपके हो जाएगी इसी तरह ही हुआ यूँ कि वो विचारा दर-दर वटकने लगा इस दर से उस दर पे आलिमों को ढूनने लगा सवालों के जवाब के लिए आखर Cambridge University गया, Oxford University गया उस वक्ते बड़े बड़े तालिमी एदारों को Oxford या Cambridge के नाम से जाना जाता हुआ तो वो वहाँ पर गया और वहाँ के आलिमों से मिला और इन सवालों के जवाब हासिल करने की कोशिश की लेकिन सब आलिम जो थे वो बिलकुल हाथ खड़े करके बैठ गया और कहा के जनाब हमारे पास इन सवालों के बिलकुल भी जवाब नहीं ठक हारके परिशान होके वापिस अपनी जमीन की तरफ निजाएदाद की तरफ अपने घर की तरफ वापिस आ रहा था तो उसकी मुलागात एक चरवाहे से हुई एक शेफर्ट से हुई तो शेफर्ट ने कहा के ओ माई लॉड के आप वापिस आ गए मुझे बहुत खुशी है कि आप किंग जॉन के तरफ से कोई खुश खबरी लाएंगे हमारे लिए कि आप बच गया है या आप महफूज है तो उसने का कि नहीं बुरी खबर है अलास there is a sad news कि मैं कुछ भी नहीं कर पाया और मैं सिर्फ तीन सवालों के जवाब नहीं दे पाया और इन तीन सवालों के जवाब ना देने की सजा मुझे ये मिलेगी कि मुझे बंदी बना लिय जाएगा कैदी बना लिया जाएगा और मेरी सारी जमीन और जायता जो है वो अब कर ली जाएगी बादशाय के जरी है अच्छा तो शेफर्ड ने का कि जनाब अगर आप मुझे एक मौका दें कि मैं इन सवालों के जवाब दे सकूं तो उसने का पहले सवालों के सवाल के स जाएगा तो शेफर्ड को शेफर्ड को शेफर्ड का कि जनाब में आपके इन तीन सवालों का जवाब दूँगा बजाहिर में बिल्कुल शिक्रShabi मैं बिल्कुल आप जैसा हूं पेन डेय डॉल में भी आप जैसा मैं आप ओपे еने के अपना बैया बैट वाध्षाहि को तो उसने शेफर्ड को अपना वेयल दे दिया साथ में अपनी गोल्ड चेंज जो भी उसकी जिवलरी थी वो सब दे दी और देने के बाद उसको कहा कि जी अल्ला आफिज आब आप जाएं और जाकर अपने मकस्द में कामयाब हूँ शेफर्ड जब पादश्य के अदालत है प बस थोड़ी सी परचाही है थोड़ी जलक देखें इसी तरह ही जब बादश्य के अदालत है तो उसने का कि बादश्या मैं हाजर हूँ आपके सवालों का जवाब देने के लिए आपका पहला सवाल ये था कि आप मुझे ये बताएं कि मेरी पूरी संतलत में मैं अपने ता 28 सिक्चे उसने का कि ये कैसी बात कर रहे हूँ कि 28 सिक्चे उसने का मैं आपको दलील देता हूँ जेजिस क्रिस्ट को आखरत ईसजा आसलाम आप लोग बहुत बहुत पहते इन तरीके सा जानते होंगा उनको खरिदा गया था 29 सिह पैसे में उनकी अखरीदी ख़रीदी गई थी 29 सिह तो क्रिस्टैन्स का यह मानना है कि उनkeln 29 सिभ कर दिया गया था तो अब वो ये कहते हैं कि अगर सबसे बड़ा बादशाय जो खुदा हम जिसे मानते हैं अगर उसको 29 पैसों में बेचा जा सकता है तो आपकी कीमत उससे एक कदर नीचे होगी और आपकी कीमत 28 पैनीज है यानि कि सिर्फ 28 सिके बादशाय बड़ा खुश हुआ बादशाय ने का वाकई ये बात और ये जो दलील इसने दिया ये बहुत एक्जेक्ट बैटी है इसलिए उसने पहले सवाल का जवाब तसलीम कर लिया दूसरे सवाल का जवाब उसने का कि आप पूरी दुनिया का चकर सिर्फ 24 घंटों में ल और दौरता हो किसरे रौशनी के रौटार से दौरता हो और आप किया करें किसरे पहली किरण के साथ दौरना श्रू करें तो दूसरे दिन जब सूरज भरूब होने वाला होगा और फिर भरूब वोकर तलूँ होगा तो आप उसी अपना सफर शुरू किया था और इस तरह आप पुरी दुनिया का चक्र भी लगा लेंगे बादशा बड़ा एनाम हुआ यार इसने तो मेरे दूसरे सवाल के जवाब भी दे दिया बड़ी महारत के साथ बड़ी जबरदस तरीके से जवाब दिया बादशा बड़ा खुश तो आप यही सोच रहे थे कि यह एबड किस तरह है यह एबड है यह मेरे सामने मुझूद है लाजनी बात है कि एक शक्र जब सामने होगा तो आपका कुश्चन करने वाला बंदा है वही कहा ना कि सेकेंड परसंट वो है जिससे मैंने सवाल किये थे एबड है लेकिन दरसल इससे बड़ा खुश हुआ बड़ा मुतासिर हुआ उसने क्या किया कि उस शेफर्ड को कहा कि अपने लॉर्ड एबड से कहना कि जब वो वापिस आएगा कि जब वो वापिस आजा अपनी संतरत में तो उसे कहना कि मैंने उसे माफ किया और उसकी जमीन जायदाद भी उसे ये भी बताना कि मैंने तुम्हें तौफे के तौर पे इनामाद से नवाजाए तो इस तरह वो शेफट बड़ा खुश हुआ एबट की जान भी बच गई और ये स्टोरी अपने अखताम को पहुची अब इस पोईट्री में जो हमने आज सुनी और समझी इसमें आपके लिए जो लेसन है वो ये है कि हमें किसी भी सूरदएकाल में घबराना नहीं चाहिए दूसरा लेसन ये कि कभी कभी हमारे ऐसे सवलाथ जवाब जो है वो फुछ ऐसी चोटी चोटी चीजहों में छुपे होते हैं जिनको हम अकसर नजर अन्दाज कर देते हैं afin को हम हकीर जानते ह उन हकीर चीजों के पास, उन हकीर लोगों.समारे उन सवालाथ के जवाबाप के जिलाबत होते हैं। जो के बड़े-बड़े आलेवेखे बैलिमों के रहे होते हैं। a poetry which tells a short story or a story or more than 16 lines ठीक है एक ऐसी poetry जो 16 lines से जादा हो और एक story बताती हो छोटी या बड़ी एक story सुनाती हो आपको तो वो कहलाती है ballad अब famous balance कौन सी है जी Scottish की Scotland की और England के दर्मयान जो border area है जो वहां की लोग अपनी घजले गाते हैं वो बहुत famous हैं लेकिन उनका dialect समझना उनकी language समझना English literature में थोड़ी सी मुश्किल है इसलिए वो कहते है रीडर्स यह कहते हैं कि उस language को समझना बहुत मुश्किल है अगर हम समझ जाएं तो उनकी tone उनकी रियतम बहुत जबरदास्त है और वो maybe सबसे बहतरीन ballads कहला है ठीक है क्योंके ballad को sing भी किया जाता है तो इसलिए उनकी tone जो है वो बड़ी sense mercy इसी तरह ही अगर हम आगे जाते हैं जो हम यह पढ़ने इसके साथ ही हमारी कुछ ऐसी भी है जो starting 14th century में भी लिखे गई है जैफरी चॉसर जिनकों father of English भी कहते हैं उन्हेंने भी कुछ ऐसी बैलर्स लिखी है जो कि हम गा सकते हैं सुन सकते हैं समझ सकते हैं ठीक है students तो आपको बता चल गया कि यह किस form में लिखी हुई है और इसकी poetry की story क्या है अब आप बहुत आसानी से इसको अपने words में explain कर सकते हैं और आप इसका जो है वो central idea साथ में summary और साथ में ही आप इसकी form को भी describe कर सकते हैं ठीक है students तो यहां lecture हम end करते हैं अगर आपको कोई भी चीज समझ नहीं आई तो आप directly मुझे comment section में पूछ सकते हैं और अगर आप नए है मेरी वीडियो पे और first time मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो please मैं आपसे यह कहूंगा कि आप मेरे चैनल को subscribe कर दें और जंती वाले बटन को दबा दें ताकि मेरी next आने वाले को दो को